Hello everyone, क्या हाल चाल सबके, I hope each and every one of you is doing absolutely well and आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि क्या आप बचे होए टाइम में नीट की तैयारी कर सकते हैं and अगर कर सकते हैं तो कितनी एफिकेटली आप इस तैयारी को कर पाएंगे, क्या आपका शेडूल होना चाहिए what should be your time table and what should be your goals, किस time तक आपका syllabus complete हो जाना चाहिए कितने times आपको revision करना चाहिए, हर चीज़ के बारे में चर्चा करेंगे और एक fate plan को भी मैं आप लोगों के सामने present करने वाला हूँ जिसे कि आपको preparation में काफी जादा help मिलेगी तो please make sure कि अभी तक अगर आपकी तैयारी थोड़ी सी डामा डोल है या अभी तक अगर सिर्फ तैयारी करने की ठानी ही है, कुछ किया नहीं है then this video is for you guys, but please make sure कि यहाँ पर मैं जो आपके साथ बाते कर रहा हूँ यहाँ पर मैं जो आपको बताने वाला हूँ, जो insights देने वाला हूँ, उसका आप प्रयोग ठीक तरीके से करें यानि अगर आपने चीज़ें सुन ली और life में implement नहीं कर पाए तो कोई फायदा नहीं है, you can leave this video as of now लेकिन अगर आप चाहते हैं कि generally आप लोग एक strategic move लें अभी और बहुत अच्छे तरीके से अपने तयारी को एक track पर लेके आएं तो इस वीडियो को complete जरूर देखना और जो important बाते लगे उनको साथ साथ note करते चले जाना तो सबसे पहला सवाल तो यही आता है दिमाग में कि क्या इस बात की possibility है कि हम अभी तयारी स्टार्ट करें और नीट को crack कर दें ये बात हमें तब अच्छे से समझ में आईगी जब हम date को speculate कर पाएं क्या हमारा paper मई तक हो सकता है मई के first week में जो की ideal time है नीट को conduct कराने का मई में हमारा paper नहीं हो सकता क्या हमारा paper जून में हो सकता है जून में हमारा paper इस बार नहीं हो सकता जुलाई के mid में जुलाई के end में आप speculate कर सकते हो कि yes this is the possibility and this possibility is the earliest possibility यानि जल्दी से जल्दी अगर होता है तो भी जुलाई में होगा ठीक है उससे पहले तो हो ही नहीं सकता यानि अगर हम एक safe side भी लेके चले तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास जून तक का time तो proper है ही यानि आज से लेकर के हमारे पास साड़े पांच महीने तो साफ साफ हमें दिखाई दे रहे हैं जनवरी हमारे पास आदा है then February, March, April, May and June ये पांच महीने प्लस हमारे पास 15 दिन जनवरी के इतने months हमारे पास आज के दिन के हिसाब से हैं जिसमें हम अपनी तयारी कर सकते हैं क्योंकि लगबख साड़े 5 से 6 महीने is the ideal time काफी बार कुछ लोग जो है वो counseling में participate करते हैं काफी बार अगर seat नहीं मिलती तो वो भी काफी late तयारी start करते है and ultimately they get through it in the next level तो जायब सी बात है अगर आप एक dropper हैं या अगर आप 12 में अभी first attempt देने वाले हैं तो please make sure कि बचे हुए साड़े 5-6 महीनों को आप लोग अच्छे तरीके से utilize करें तो क्या possibility है examination crack करने की yes possibility है इस बात में कोई भी दोराय नहीं है इस बात को आप लिख सकते हो कि अभी अगर आप start करो तो आप चीजों को ढीक तरीके से कर सकते हो लेकिन कैसे क्या पढ़ें कितना पढ़ें मैंने कल एक बात कही थी और वो बात जो है students को काफी पसंद आई मैंने कल एक बात कही थी कि अगर कोई मुझे 1000 पन्ने देता है और कहता है कि ये लो भाईया आपका पूरा paper इसी 1000 पन्ने से आएगा तो मैं उस 1000 पन्ने को कम से कम 100 बार revise कर दूँगा क्यों क्यों कि मुझे guarantee है कि paper यहां से आएगा अगर कोई मुझे guarantee देता है assurance देता है कि मेरे lecture से video से paper बनेगा या मेरी दी हुए DPP से paper बनेगा या मेरे पढ़ाय हुए question से बाहर कुछ नहीं आएगा आपके पास जब यह guarantee होती है assurance होती है तो आप जान लगा देते हो एक चीज़ के पीछे उसे multiple time आप revise करते हो multiple times recapitulate करते हो जिससे कि आपके successful होने के chances बढ़ जाते हैं उसे exam को crack करने के chances बढ़ जाते हैं तो यह जो 1000 page है इनके बारे में हम लोग discussion करने वाले हैं कि यह कौन से 1000 pages हो सकते हैं या कौन से आपका यह material हो सकता है जो कि आप लोगों के लिए एक तम कारगर साबित हो तो सबसे अच्छा fate plan क्या रहता है सबसे अच्छा fate plan यह रहता है आज कल के जमाने में online हो चुका है सब कुछ सबसे अच्छा fate plan यह है कि या तो आप अगर किसी coaching को join कर चुके हैं तो coaching सभी बंध है तो उसका हम लोग reference नहीं ले रहे हैं लेकिन since अगर आपने कहीं से coaching करी है तो उसका lecture जो आपने देखा है वो आपके दिमाग में एक छाप छोड़ता है और आपका basic जो concept formation है उसका एक build-up बनाता है अगर आपने lecture देख लिया है तो उसके बाद it becomes very important to revisit कि क्या पढ़ाया हुआ है यानि एक teacher ने जो पढ़ाया है जिस भाषा में पढ़ाया है उस हिसाब से आपने या तो notes बनाए हो या फिर आपको notes बने बनाए मिल गए हो teacher ने खुद provide कर दिये हो, PPT दे दी हो तो वो notes जो है आपको एक बार revisit करने है teacher के एक chapter के पढ़ाते ही यानि पहले teacher का lecture सुनो, उसके बाद उनके notes revisit करो, उसके बाद क्या करो, उसके बाद कुछ questions लगाओ और questions के अंदर it is very mandatory कि आपके PYQs कम से कम 12 से 15 साल के, कम से कम 12 साल के तो करने है और exemplar included हो क्योंकि NCRT का ही part है, PYQ तो हर exam का एकदम official partner रहता है, तो आपने lecture देखा, आपने notes revisit की, आपने questions लगाए, questions में आपके objective questions होंगे किसी book से हो सकते हैं, किसी DPP से हो सकते हैं, किसी PYQ के हो सकते हैं, there are a lot of things, तो आप practice paper भी लगा सकते हो और PYQ और exemplar तो लगाने ही लगाने है, और इसके साथ-साथ आपको फिर end में देना है एक test, और test देने के बाद फिर आपकी जो कमिया रहती हैं, वो आप फिर करोगे notes में supplement, कि हर test में आपको कोई ना कोई एक ऐसा point मिलेगा, जो शायद आपके notes में नहीं था, क्योंकि हर teacher सब कुछ नहीं पढ़ा सकता, तो बहुत unnecessary data आपके पास हो जाएगा, इकटा, तो आपको क्या करना है, test में अगर कोई एक point मिला, let's say आपको एक point मिला कि सबसे पहला zoo कहा बना था, तो हमारे लिए तो irrelevant है data, लेकिन let's say किसी test series में था, आपको लगा कि इस question क्या आने की संभ particular आपका country, तो आपका क्या हो गया, जब note supplement हो गए, तो आपके notes और ज्यादा strong होते जा रहे हैं, अब उसमें और point set होते जा रहे हैं, तो simple सी अगर यहाँ पर हम लोग fate या strategy लेके चलें, तो क्या हो सकता है, सबसे पहले lecture देखो, lecture देखने के बाद notes पढ़ो, notes पढ़ने के आप दुबारा से notes को revise करो, अगर आप हर chapter के लिए इतना कर लेते हो, then you are done, अब इतना कहां से करें, इतना कहां से करें, उसके लिए हमारे पास एक basic schedule है, जो कि हमारे खुद के batch का है, अब obviously, यहाँ पर अगर मैं आपको सला दे रहा हूं, then I would obviously say कि आप मेरे lectures को देखें, च हमारे किसी भी batch के अंदर enrolled थे, समय लो आपकी physics खराब है, आपको असा लगता है कि आपको physics नहीं आती, या आपको असा लगता है कि आपको chemistry नहीं आती, या आपको असा लगता है कि biology नहीं आती, या आपको असा लगता है कि मुझे तो सारा का सारा starting से पढ़ना पड़ेग सबसे पहले अगर लेटसे आप बाईलोजी का कोर्स लेते हैं तो बाईलोजी का मेरा लेक्चर देखो और इतना बाब लेवल का लेक्चर है वो सारे की सारे लेक्चर इतने बड़िया लेवल के हैं मैं तो crash course भी पढ़ाता हूं आपको समझ में सब आ जाएगा ये मैं guarantee के साथ कह सकता हूँ आप कोई lecture देखोगे खतम करोगे आपको ये महसूस नहीं होगा कि अब मुझे कुछ नहीं आता आप हमेशा कुछ नया सिखोगे तो lecture जब आप देखते हो उसके बाद आप notes आपको मेरे मिल जाते हैं exemplar भी मिल जाएंगे video solution भी मिल जाएंगे उसके बाद since test series है तो test series के हिसाब से lecture देखो अगर 24 जनवरी को आपका living world का test है न तो पहले biological living world देखो तेईस तारिक को बैठ करके ओके और उसके बाद इसका test दो और यहां से जो नया point मिले उसको क्या करो नया point को supplement कर लो अपने notes के अंदर जो आपने copy में बनाए हैं सारे के सारे points आपके cover हो जाएंगे and यही तो चाहिए बस यानि कि selection आपका बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगा मैंने आपको last slide में बताया था कि अगर कोई मुझे बोले कि यह मेरा content है इसी से paper आएगा इस बात की मैं आपको guarantee दूँगा तो यहां पर यह वही content है दोस्त जो हम पढ़ाते हैं उससे बाहर paper नहीं फुदक सकता और अगर उससे बाहर question फुदकेगा तो सबके लिए फुदकेगा सिर्फ हम नहीं आएंगे उसके शिकार हम नहीं बनेंगे सिर्फ वो सबके लिए ही out of NCRD होगा वो सबके लिए ही out of context वाला question होगा तो यहां पर क्या है आप क्या कर सकते हैं इस time table को follow कर सकते हैं आप इस time table को बाद में भी पकड़ सकते हैं समल लिजे यह वीडियो आप देख रहे हैं 25 जनवरी को तो आप बहुत जादा late नहीं हुएं दोस अगर यह वीडियो आप देख रहे हैंग एक फरवरी को तो आप बहुत जादा late नहीं हुएं आपको करना क्या है आपके पास buffer दिन है buffer दिन मतलब Sunday का हमने हमेशा holiday रखा है so what you need to do is एक दिन में एक chapter का test है एक दिन में एक chapter हमारे batches से पढ़िए और उसके बाद उसका test दीजिए और साथ साथ तयार होते जाए यह revision भी आपका हम लोग अच्छे तरीके से करा देंगे तो यहाँ पर जो Sunday है ना यह gap है यह gap किसलिए है समझ लो किसी दिन आप बिमार रहें या किसी दिन आपके घर पर कोई महमान आ गया या आपको दोबारा सारी चीज़े revise करनी है यह जो आप च्छे दिन पढ़ाई करते हैं ना यह च्छे दिन आप लोग जो पढ़ रहे हैं उसका revision आप किस दिन मारेंगे उसका revision आप लोग संडे को मारेंगे बहुत ही efficately मारेंगे जिसे कि च्छे दिन आपने जो भी पढ़ा वो आपके दिमाग में बैठ जाए एक proper revision हो तो पहले आपने मेरा lecture देखा उसके बाद मेरे notes से revision किया तब की तब एक बार revision हो गया उसके बाद आपने test दिया और notes को supplement करके notes को दोबारा देखा दो बार revision हो गया और तीसरी बार हर Sunday को which is not a fun day anymore और आपको इसमें भी पढ़ाई करनी होगी Sunday को आप लोग तीसरी बार revisit कर रहे हैं चीजों को और कोई भी चीज आप तीन से चार बार में आसानी से याद कर सकते हैं यानि जब तक आपका paper आएगा न दोस्त यानि मई के first week तक आप पूरे syllabus को इस पूरे pattern के हिसाब से wrap up कर चुके होंगे हमारा last test अगर आप देखे तो 10 मई को है 10 में तक आप हर चीज़ को अच्छे तरीके से रगड़ चुके होंगे उसके बाद आपके पास किते दिन बचते हैं पूरी मई बच गई पूरी जून बच गई लगबग आपके पास 50 दिन बचते हैं और वो भी जब हम कह रहे हैं कि पेपर आपका 1 जुलाई को ही हो गया समझ लो तब आपके पास 50 दिन है यानि इतने जालत दिन आपके पास बचे हुआ है कि आप 2 से 3 बार और रिवीजन कर सकते हैं हमारे साथ साथ ही सारी की सारी चीज़े आपको मिल जाएंगे राइट तो इस इस वेरी इंपोर्टन गई कि आपको अगर एक शेडूल चाहिए तो इससे जाधा बहतर शेडूल नहीं हो सकता ये शेडूल मैंने टेलिग्राम पर पोस्ट कर दिया है नीचे जब आप डिस्क्रिप्चन में जाओगे पहला लिंक टेलिग्राम का है इस शेडूल को आप क्या करो डाउनलोड कर लो इसका प्रिंट ले लो और प्रिंट ले करके अपने घर की दिवार पर चिपका लो और डेली बेसिस पर नोट करते रहो क्या मैंने 24 तारिक को लिविंग वर्ड पढ़के उसका टेस्ट दिया येस क्या मैंने चेमिस्ट्री 28 जनवरी को पढ़के स्टॉक्चर आफ एटम का टेस्ट दिया येस और टिक मार्क करते रहो जिस दिन आपके 100 के 100 tick mark हो गए ना उस दिन आपको सिर्फ test देने पड़ेंगे और सिर्फ और सिर्फ अपने notes को revise करना पड़ेगा recapture करना पड़ेगा और इसका भी पूरा का पूरा जुगार है हम लोग कुछ handwritten notes पर भी काम कर रहे हैं और पचास दिन आपको revision के भी मिलेंगे यानि अगर आप इस वीडियो को 10 दिन बात भी देखते हो तो आप 40 दिन का revision कर सकते हो and you can still join the courses crash course मस्त होता है मेरा biological का बहुत मस्त होता है लेकिन still मैं कहारा हूँ यार chemistry physics में आपको detailed analysis की ज़रुरत होती है that's why I am pondering more upon the full length course क्योंकि full length course जब आप एक purchase करते हो जब आप लेते हो तो आपकी जिम्मेदारी बन जाती है उसे पढ़ना और हमारा full length course अगर आपने पढ़ लिया you can target 700 marks in need और ये वो target है जो कि आपको genuinely चाहिए मैंने एक video भी बनाई थी जिसमें मैंने कहा था कि next year अगर आप एक अच्छी government medical seat target करना चाहते है तो 700 number का उदेश आपका होना चाहिए तब जाके आपको अपनी मन पसंद का college मिलेगा इस बार देखना मेरे भाई aims दिल्ली तक नहीं मिलेगा जिसको 699 किसी के आए होंगे न aims दिल्ली में admission तक भी नहीं होगा क्योंकि कम से कम आपकी मानिक चल लगबग 100 बच्चों के नंबर तो 700 से उपर आए ही होंगे इतना ज़ादा अभी competition हो चुका है कि aims देली तो यहीं lock हो जाएगा 700 पर तो अगर आपका dream college आता है कि कौन कितनी वीडियो देख रहा है तो there is a very good retention time, very good watch time लोग बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों को you know देखते हैं बहुत जादा हमारा जो content हो consume करते हैं I want you guys to enjoy that course to the fullest सिर्फ आपको फिर वहीं देखना पड़ेगा और कहीं इधर उधर की चीज़ नहीं देखनी पड़ेगी तो आप एक्दम strategically अपने time को invest कर पाएंगे आप सिर्फ you know चैनल को subscribe कर लीजे या फिर telegram पर join हो जाईए जिससे आपको notes बगरा मिलते रहें वैसे batch में आपको सारी video सारे notes सब कुछ ही timely मिलता रहेगा कोई दिक्कत नहीं है वहाँ पे हमारा doubt mail भी दिया हुआ है in the first orientation video तो जब आप doubt mail पर जाएंगे तो आप अपने doubts भी वही post कर सकते हैं यानि आपकी सारी unnecessary जंजट हट जाएगी आप सिर्फ focus होकर inclined होकर के goal की तरफ काम कर पाएंगे so please make sure कि आप course में जुड़ जाएं और course में ना जुड़ें तो आप at least हमारी test series को purchase कर सकते हैं join कर सकते हैं जो कि हमने आप लोगों के लिए कल ही launch करे थी for 9.99 रुपीज इसका link आपको description में मिल जाएगा तो अगर आप अकेली test series लेते हैं तो 9.99 रुपीज में और अगर आप कोई भी course लेते हैं चाहे आप biology का individual course ही क्यों ना लें 2000 रुपे का उसके साथ 1000 रुपे के test series आपकी free chemistry का आप individual course क्यों ना लें physics का क्यों ना लें अगर आप तीनों के तीनों लेते हैं तो भी आपका इसके साथ test series एक दम included होगी सारी की सारी चीज़े आपको यहाँ पर मिल जाएगी so I would recommend you guys to make this affordable course a very integral part of your life for the next 6 months जिसे कि आप लोग बहुत बहतर तरीके सा अपनी तयारी कर पाओ इसके लिए आपको हमारी application को install करना पड़ेगा और अगर आप इन में से कोई भी चीज़ नहीं लेना चाहते तो आप हमारी application को install कर सकते हो यहाँ पे कुछ question banks हैं biology के जो 10 रुपे से start हो जाते हैं तो आप उन question banks को at least purchase कर सकते हो 10 रुपे कोई बहुत बड़ा amount नहीं है it is just a token price to appreciate our team as well as it is a token price to get the difficulty wise questions for each and every topic तो topic wise आपको यह questions मिलेंगे तो चाय के साथ कभी आप you know दो पैर में बैठे हैं चाय पीर हैं एक topic के आप questions कर सकते हैं आप chapter wise जो है बेतर तरीके से अपनी तयारी कर सकते हैं तो आप कोशिश करिएगा कि आप at least a question bank तो उठा ही ले 10 रुपे कोई बहुत बड़ा price नहीं है रितने के तो 10 रुपे के तो तुर-तुरे खा जाते हैं बच्चे यार तो इतना तुम कर सकते हो and Marksab learning app नाम के telegram channel को ज़रूर join कर लेना यहां पर मिलते हैं हमारे सारे के सारे हस्त लिकित notes and बहुत ही ज़ादा मज़ा आ जाएगा यार आपको यह notes लेकर के तो telegram को आपको install कर लेना है and नीचे description में link मिल जाएगा आपको हमारे telegram group का और telegram के हमारे एक और you know basically channel है उसका तो दोनों पर आप लोग connect कर सकते हैं so I hope this video was really beneficial for you guys if you really understood it then please make sure to get connected आप Instagram पर भी मुझे follow कर सकते हैं weapon sharma biology मेरा swipe up नहीं आ रहा है कई दिन हो गए मेरा swipe up नहीं आया swipe up तो मेरे दिलादो यार हजार followers कम है तो एक बार please just go down description में लिक नहीं में लेगा वैसे तो but Gupit Sharma biology नाम से Instagram channel है आप जाकर जो है एक बार connect हो सकते हैं जिससे कि हम लोग एक long term में जुड़े रहे and ultimately I can give you variety of links of several articles of several different things जो कि आप वहीं से Instagram से ही directly swipe up के थूँ download कर पाए और content को अवेल कर पाए so thank you so much यार description में हर चीज़ का link है of every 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 possible thing so please make sure to go down at least check our courses और either take the you know test series अभी आपके पास time है एक हफ़ते का buffer time है उसमें पढ़ो यार अच्छा कासर syllabus complete करो and test दो और बहुत बहुत बहुतर तरीके से अपनी performance को analyze करो video solutions भी बहुत चल्दी बनने लग पड़ेंगे and ultimately we will be supplementing them you know after a few test alright यार thank you so much bye bye take care lots of love जाहिन और tech solution पहले दिन से है तो आप जाकर के अपने performance को analyze कर सकते bye bye take care